Hello friends, welcome to BPSC DARPAN. आज हम बात करेंगे BPSC Exam क्रैक करने के लिए हमारा बेस्ट प्लानिंग क्या होगा, उसमें भी खास करके हम किस टॉपिक को पढ़ें कि यहाँ से बीपीएससी में Questions पूछे जाएं। अभी-अभी जो 67वीं BPSC का नोटिफिकेशन आया है और कुछ दिन बाद इसका एग्ज़ाम भी होने वाला है, हम खास करके उसी बीपीएससी मतलब 67वीं BPSC की बात करेंगे। हम पिछले 4 वर्षों के Questions के पैटर्न को देखेंगे और उसके अनुसार हम एनालिसिस करेंगे कि हमें किस टॉपिक को पढ़ना चाहिए या किस टॉपिक को नहीं। इससे पहले मैं आप लोगों के लिए एक वीडियो बना चुका हूं कि किस सब्जेक्ट से बीपीएससी में Questions पूछे गए हैं और कितने Questions पूछे गए हैं, जो आपके सामने हैं। इसका वीडियो पहले से बना हुआ है, आप उसे देख सकते हैं। आज हम बात करेंगे खास करके हिस्ट्री की। हिस्ट्री में किस टॉपिक से कितने Questions पिछले 4 एग्जाम में बीपीएससी में पूछे गए हैं और हमारी 67वीं एग्जाम जो होने वाली हैं उसमें किस किस टॉपिक से कितने Questions पूछे जाएंगे। जैसा कि हम जानते हैं, किसी भी पीसीएस एग्जाम को क्लियर करने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट फैक्टर ये होता है कि हमें क्या नहीं पढ़ना है, क्योंकि बुक में बहुत कुछ दिया हुआ है और बहुत कुछ आपको पढ़ना भी है। लेकिन हम यदि ये फिल्टर कर पाएँ कि हमें क्या पढ़ना है और उनमें से क्या नहीं पढ़ना है, तो आधा सक्सेस हमें वहीं मिल जाता है। तो यहाँ पर हम यही फिल्टर करेंगे कि हमें किस टॉपिक को पढ़ना है और किस टॉपिक को छोड़ देना है, वो भी इतिहास में, हिस्ट्री में। और अभी हम बात करेंगे आधुनिक भारत की, मतलब मॉडर्न हिस्ट्री में किस किस टॉपिक से कितने Questions पिछले 4 एग्जाम में पूछे गए हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं। और आप अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। और पहले हम हिस्ट्री की, फिर ज्योग्राफी की, फिर पॉलिटी की, हम अलग-अलग सभी सब्जेक्ट की टॉपिक वाइज देखेंगे कहाँ से कितने Questions पूछे गए हैं। तो यहाँ हम बात करते हैं, फर्स्ट टॉपिक है भारत में यूरोपीय व्यापारी के कंपनियों का आगमन। भारत में जो यूरोपीय व्यापारी कंपनी आए थे वहाँ से Questions देखिए, बासठवीं, 60 से 62वीं में तो नहीं, लेकिन 63वीं में एक और 64वीं में 2 Questions पूछे गए हैं और 65वीं में एक भी Questions नहीं है। मतलब यहाँ से Questions पूछे गए हैं। दूसरा है ब्रिटिश औपनिवेशिक नीतियाँ, जिसमें राजनीतिक, आर्थिक और प्रशासनिक। यहाँ से 60 से 62वीं में एक Questions हैं, 63वीं में 3 Questions हैं, 64वीं में एक हैं, 65वीं में एक हैं।
तो आप समझ लें कि ये Questions, ये टॉपिक सॉरी ये टॉपिक आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। यहाँ से हर साल Questions पूछे जा रहे हैं, तो आपकी 67वीं BPSC में भी यहाँ से Questions पूछे जाने की चांसेस बहुत ही ज़्यादा है। नेक्स्ट है जनजातीय या किसान आंदोलन। इससे भी हर BPSC में Questions पूछे गए हैं। 60 से 62वीं में 4, 63वीं में 1, 64वीं में 3 और 65वीं में 1 क्वेश्चन पूछे गए हैं। नेक्स्ट है सामाजिक व धा-, धार्मिक सुधार आंदोलन। यहाँ से देखिए आपको 63वीं और 64वीं में एक एक क्वेश्चन पूछे गए हैं। अब बात करते हैं अठारह सत्तावन का आंदोलन। ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्टर है। यहाँ से 60 से 62वीं में एक क्वेश्चन, 63वीं में नहीं पूछे गए हैं, 64वीं में 2 और 65वीं में एक क्वेश्चन पूछे गए हैं। क्रांतिकारी गतिविधियाँ, यहाँ से 3 क्वेश्चन 60 से 62वीं में, 63वीं में 1, 64वीं में 2 और 65वीं में एक क्वेश्चन पूछे गए हैं। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, ये तो आप उसे भी वी आई कर लीजिए, क्योंकि देखिए यहाँ से 60 से 62वीं में 7 क्वेश्चन, 63वीं में 6, 64वीं में 1 और 65वीं में तो 8 Questions पूछे गए हैं इस चैप्टर से। गवर्नर जनरल और उसके कार्य, यहाँ से 60 से 62वीं में 2 और 65वीं में 2 Questions पूछे गए हैं। जबकि श्रमिक आंदोलन से कोई Questions नहीं पूछे गए हैं। कांग्रेस अधिवेशन से 60 से 62वीं को छोड़कर 63वीं, 64वीं और 65वीं में 2 Questions पूछे गए हैं। अब विभिन्न संस्थाएं और उसके संगठन या संगठन, इनसे ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिए हर एग्जाम में Questions पूछे गए हैं। 60 से 62वीं में 4, 63वीं में 2, 64वीं में 2 और 65वीं में 6 Questions यहाँ से पूछे गए हैं। पत्र पत्रिका, समाचार पत्र और पुस्तक, जैसे कि कौन सी पुस्तक के राइटर कौन है, समाचार पत्र के प्रकाशक कौन है, या कौन सी पत्र पत्रिका किसने लिखी है, ये भी इंपॉर्टेंट है। यहाँ से भी हर BPSC में Questions पूछे गए हैं। 60 से 62वीं में 2, 63वीं में 1, 64वीं में 3 और 65वीं में 3। पहले तो मैं आप लोगों को ये बता दूं कि ये सभी चैप्टर जो आधुनिक भारत से लिए गए हैं वो सभी बहुत ही इम्पोर्टेंट है और इन सभी से आपके एग्जाम में Questions पूछे गए हैं। तो आपको इन सभी टॉपिक को अच्छे से पढ़ना है। यदि आपको टाइम कम पड़ रहा हो या आप यदि फर्स्ट टाइम में ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले उन टॉपिक को पढ़ना है जहां से हर साल Questions पूछे जाते हैं। जैसे यहाँ पर ये देख लीजिए और ये देख लीजिए आप यहाँ पर।
यहाँ ब्रिटिश औपनिवेशिक नीतियाँ और जनजातीय और किसान आंदोलन, इन दोनों को आपको ज़रूर पढ़ना चाहिए। फिर इसके बाद देखते हैं नीचे इन दो टॉपिक को जहाँ से बहुत मात्रा में क्वेश्चन पूछे गए हैं, क्रांतिकारी गतिविधियाँ और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस आंदोलन। इसके बाद दो चार ये हो गया टॉपिक और दो ये विभिन्न संस्थाएं और उसके संगठन और पत्रिका पत्रिका और समाचार पत्र और पुस्तक। ये इन छह टॉपिक को आपको ज़रूर ज़रूर पढ़ के जाना है। हो सके तो और चैप्टर ना भी पढ़े, छोड़ दिए हो तो चलेगा। अब बात करते हैं मध्यकालीन भारत में। मध्यकालीन भारत से जनरली बीपीएससी में कम क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और आधुनिक भारत से ज़्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। फिर भी हम देख लेते हैं कौन कौन से टॉपिक से कितने कितने क्वेश्चंस पूछे गए हैं। गुलाम वंश से मध्यकालीन भारत का टॉपिक है, जिसे साठ से बैसठवीं में तीन और तिरसठवीं में एक क्वेश्चन, खिलजी वंश से चौंसठवीं में दो क्वेश्चन ओनली, तुर्क तुगलक वंश से पैंसठवीं में एक क्वेश्चन ओनली, जबकि सैयद वंश से कोई भी क्वेश्चन नहीं पूछे गए हैं। और लोधी वंश से चौंसठवीं में एक क्वेश्चन, मुगल वंश देखें आप, मुगल वंश से सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मुगल वंश से हर एग्जाम में एक दो क्वेश्चन पूछे गए हैं, साठ से बासठवीं में एक, तिरसठवीं में एक, चौंसठवीं में एक और पैंसठवीं में दो क्वेश्चन। मराठा से एक भी क्वेश्चन नहीं पूछे गए हैं। दक्षिण भारत के इतिहास से साठ से पैंसठवीं, साठ से बासठवीं में दो और तिरसठवीं में एक। भक्ति आंदोलन या सूफी आंदोलन से साठ से बासठवीं में एक और चौंसठवीं में एक क्वेश्चन पूछे गए हैं। देखिए मध्यकालीन लेखक एवं उसकी उसकी रचनाएं। अब देखिए फिर यही बुक और राइटर से रिलेटेड हो गया, इससे भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं हर साल। तो कहने का मतलब साठ साठ से बासठवीं में दो, तिरसठवीं में एक, चौंसठवीं में एक और पैंसठवीं में एक क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो कहने का मतलब बुक और राइटर से रिलेटेड क्वेश्चंस आपके एग्जाम में जरूर पूछे जाएंगे। हिस्ट्री से एक तो करंट अफेयर से जो करंट में जो बुक छपते हैं उसके राइटर और के बारे में भी पूछे जाते हैं, साथ साथ जो हिस्ट्री में जो पुराने बुक और राइटर हैं उनसे भी आपको ये भी याद रखना है। यहाँ पर जो सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक है, देखिए एक्चुअली याद रखेंगे जितनी टॉपिक दिए हुए सारे इंपॉर्टेंट है, आपको सारे पढ़ना है। यदि आपको कम टाइम है या पहले पढ़ना चाहते हैं जहाँ से ज़्यादा क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो आप देख लीजिए एक ये जो है जहाँ से हर साल पूछे जाते हैं मुगल काल से, और दूसरा आपके पास है बुक और राइटर से। इन दोनों को आप ज़रूर ज़रूर पढ़ के जाएंगे। अब बुक और राइटर से कोई टॉपिक आपको मिलेंगे नहीं, वो तो आपको जो भी पुरानी बुक है और उसके राइटर है उसे आपको रट के जाना है। नेक्स्ट है प्राचीन भारत। यहाँ से भी अपेक्षाकृत बीपीएससी में कम क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, फिर भी देख लेते हैं। सिंधु घाटी सभ्यता या हड़प्पा सभ्यता से साठ से बासठवीं में एक और तिरसठवीं में एक, जबकि आगे के एग्जाम में नहीं पूछे गए हैं। वैदिक काल से एक भी क्वेश्चन नहीं पूछे, महाजनपद से एक भी क्वेश्चन नहीं पूछे गए हैं।
जबकि बौद्ध धर्म और जैन धर्म से तिरसठवीं में एक और चौंसठवीं में एक क्वेश्चन पूछे गए हैं। मौर्य काल से बासठवीं में, साठ से बासठवीं में दो, तिरसठवीं में चार, चौंसठवीं में एक और पैंसठवीं में दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। गुप्त काल से साठ से बासठवीं में एक, तिरसठवीं में एक और पैंसठवीं में दो क्वेश्चन पूछे गए हैं। गुप्तो गुप्तोत्तर काल से साठ से बासठवीं में तीन और पैंसठ चौंसठवीं में एक क्वेश्चन पूछे गए हैं। यहाँ भी आपके सारे टॉपिक इंपॉर्टेंट है, जबकि यदि मुख्य रूप से फर्स्ट बार यदि आपको पहले पढ़ना है तो पहले आपको मौर्य काल के बारे में पढ़ना होगा, जो यहाँ पर आपको दिख रहा है। मौर्य काल को पढ़ने से आपको दो फायदा, एक तो मौर्य काल में जो ये क्वेश्चंस पूछे गए हैं इसकी आपके पास नॉलेज हो जाएंगे, साथ ही बिहार जीके जो बिहार सामान्य ज्ञान जहाँ से बीपीएससी में बहुत सारे बारे बहुत बड़ी मात्रा में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इसकी भी प्रिपरेशन हो जाएंगे, क्योंकि मौर्य काल पूरी तरह से बिहार के इतिहास से ही जुड़ा हुआ है। तो मुख्य ये हो गया ये टॉपिक, बाद बाकी आपको सबको पढ़ना है। और आगे हम बात करेंगे भारत एवं विश्व के भूगोल से किस किस टॉपिक से कितने क्वेश्चंस पूछे गए हैं, फिर भारतीय संविधान और उसके राज्य व्यवस्था से किस टॉपिक को पढ़ना है, किस टॉपिक को छोड़ देना है, उसके बाद भारतीय अर्थव्यवस्था में से कौन सी टॉपिक आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आपके सड़सठवीं बीपीएससी के लिए इंपॉर्टेंट है, फिर सामान्य विज्ञान जिसमें खास करके भौतिकी, रसायन विज्ञान, बायोलॉजी के बारे में स्टडी करेंगे। फिर हम बिहार विशेष, बिहार से किस टॉपिक से कितने क्वेश्चंस है, फिर समसामयिकी करंट अफेयर से ही हम रिलेटेड क्वेश्चंस के बारे में चर्चा करेंगे कि किसे आपको पढ़ना है, किसे छोड़ देना है और किसको सबसे ज़्यादा ध्यान देकर पढ़ना है। और आप अभी तक इस चैनल के साथ नहीं जुड़े हैं तो अभी कभी सब्सक्राइब कर लीजिए और जुड़ जाइए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिए, जिससे मेरे नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच जाए। और यह वीडियो आपको पसंद आया हो तो उसे लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स को शेयर भी कर दीजिए। Thank you, thank you very much.